नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया और रशिया ने एक जोइंट वेंचर के तहट FGFA प्रोग्राम शुरू किया था जिसका नाम था 5th Generation Fighter Aircraft लेकिन किसी वज़य से वो प्रोग्राम रद हो गया और इंडिया उससे बाहर हो गया अपनी मरजी से तो ऐसे में दोस्तों अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि इंडिया इस प्रोग्राम को दوبारा से शुरू करेगा और वो कैसे पॉसिवल है तो चलिए दोस्तों इसी के उपर लिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जो खबर आ रही है वो ये है कि इंडिया अपने एक फाइटर जेट के ऊपर कुछ ऐसी चीजे करेगा कि वह है FGFA के बहुत जादा नजदीक पहुंच जाएगा यानि कि दोस्तों एक फिफ्ट जनरेशन फाइटर जेट तो नहीं कह सकते लेकिन उसमें बहुत सी ऐसी चीजे होंगी जो इंडिया FGFA के अंदर करना चाहता और अभी दोस्तों इंडिया का सुखोई 30 MKI फाइटर जेट है जिसके अंदर इंडिया बहुत से बदलाव कर रहा है इसे नाम दिया जा रहा है सूपर सुखोई प्रोग्रम लेकिन इसके बनाया गया है और यह बहुत ही केपेबल ट्विन इंजन फाइटर है और दुनिया का सबसे ज़्यादा मिनूवरेबल फाइटर जेट माना जाता है और उसके बाद दोस्तों इंडिया और रशिया ने बहुत सी नई टेकनोलोजीज विक्सित की हैं जिसकी सायता से दोस्तो तो अब इसे अपग्रेड करने के परियास किया जा रहे हैं। इससे पहले दोस्तो रश्या की मदद से हमने MiG-21, MiG-27, MiG-29 को भी अपग्रेड किया है। लेकिन दोस्तो सुखोई 30 MKI ऐसा फाइटर जैट है जो लंबे समय तक चलेगा इसकी बनावट भी ऐसी है। तो ऐसे में दोस्तो मोडरन डेव वारफेर की बहुत सी चीजें इसके अंदर डाली जा रही हैं। और इसके इलावा रश्या से बात हो चुकिये इसके अंदर बहुत सी चीजों में बदलाव किया जाएगा जिसकी मैं बात आपको बताऊंगा। तो दोस्तो सबसे पहले बात आती है रडार की अभी जो सुखोई 30 MKI के अंदर रडार है वो 400 किलोमेटर की रेंज तक अबजेक्ट को ढूंड सकता है और 200 किलोमेटर तक उनके साथ में ट्रेक कर सकता है। तब ही बहुत से लोग इसे ये भी कहते हैं कि ये एक मिनी अवाक्स है यानि कि एरबोर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम इसके अंदर लगा हुआ है। और दोस्तो दूसरी बात करेंगे हम इंजन की अभी के अगर हम सुखोई 30 MKI की बात करें तो इसके अंदर रशिया के अंदर बनाया गया सैटरन AL-31 टर्बो फैन इंजन लगा है जो कि दोस्तो आफटर बर्नर 123 किलो न्यूटन का थ्रस्ट पैदा करता है जो कि बहुत ही अ इंजन को अपग्रेड करने की जरूरत है और इसके लिए अगर कोई बैस्ट ओप्चन हमारे पास है तो वो है इस डिलिये 30 इंजन जो कि दोस्तो 176 किलो न्यूटन का थ्रस्ट पैदा करता है तो आप समझ सकते हैं कि सुखोई 30 की पावर इसके लगने के बाद कितनी जाएगी और कितने वेपन ये कैरी कर पाएगा अलांकि दोस्तो एक उप्चन हमारे पास सुखोई 35 के इंजन का भी है जो कि दोस्तो AL-41F1S इंजन है लेकिन ये 142.2 किलो न्यूटन का थ्रस्ट पैदा करता है तो इसलिए दोस्तो हो सकता है कि इंडिया सुखोई 57 के इंटी ग्रेट होनी चाहिए और इसके लिए दोस्तो इसको ज़्यादा पावरफुल होना जरूरी है जिसके लिए इंजन में बदलाव भी किया जा रहा है और दोस्तो इन मिसाइल की रेंज 300 से 3.5 किलो मिटर होगी और साथ ही जो नया AES से रडार होगा वो बियोंड 77 मिसाइल से ज़्यादा बेटर है रेंज के मामले में और इसके इलावा शोर्ट रेंज के लिए दोस्तो इसके अंदर SRAM मिसाइल को लगाया जाएगा और दोस्तो इन सारी चीजों से सुखोई 30 MKI की वेपनरी बहुत जादा स्ट्रोंग हो जाएगी और वहीं दोस्तो अग पुरण डिजिटल आवियोनिक्स के साथ में रिप्लेज किया जाएगा और इसके इलावा दोस्तो इसके अंदर जो सबसे बड़ा प्रिवर्तन किया जाएगा वो होगा इसके रडार क्रोश सेक्चन को कम करना इसके लिए भी बहुत से परियास किये जा रहे हैं और साथ ही दोस्तो हो सकता है कि इसके dynamics के अंदर भी या इसकी structure के अंदर भी change किया जाए ऐसा भी possible है तो इससे दोस्तो इसके अंदर stealth feature भी आ जाएंगे तो दोस्तो इन सारी चीजों से होगा क्या दोस्तो पहली बात तो ये होगी कि सुकोई 30 MKI 4.5 generation fighter jet के अंदर सबसे ज़्यादा powerful जो एक 5th generation fighter jet के अंदर होने चाहिए बाकी दोस्तो ये हम कह सकेंगे कि चाइना का जो fake J20 fighter jet है जिसे 5th generation fighter jet कहते हैं उससे यह बहुत ज़्यादा powerful हो जाएगा या उसको कह सकते हैं कि टकर दे पाएगा अगर वो वाक्या में ही 5th generation fighter jet है धन्यवाज जैहिन